तो भाइयों, pubg new state game में कुछ लोगों को एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। वो प्रॉब्लम क्या है कि वहाँ पर उन लोगों के मोबाइल फ़ोन में pubg new state game में gyroscope बिल्कुल भी वर्क ही नहीं कर रहा है। मतलब कि जब वो लोग अपना मोबाइल फ़ोन हिलाते हैं तो यहाँ पर जो ये स्क्रीन है बिल्कुल भी नहीं हिल रही है। तो भाइयों, आज की इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व होने वाली है। तो भाइयों, आज की इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना। और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जब आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए इस वीडियो को देखने के बाद, तब आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो चलिए बिना कुछ देरी किए हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं कि gyroscope not working की प्रॉब्लम आपकी ये कैसे सॉल्व होगी। तो भाइयों, सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा gyroscope, उसके सामने तीन ऑप्शन हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपने कहीं स्कोप मोड ओनली पर तो नहीं क्लिक किया हुआ है। यदि आप यहाँ पर स्कोप मोड ओनली पर क्लिक कर दोगे तो gyroscope आपके मोबाइल फ़ोन में सही से नहीं वर्क करेगा। क्यों नहीं वर्क करेगा? तो भाइयों, जब आप अपना स्कोप कोई ओपन करोगे तब gyroscope वर्क करेगा, वरना gyroscope नहीं वर्क करेगा। तो भाइयों, यहाँ पर आपको सबसे पहले इस चीज़ को ध्यान देना है। यहाँ पर जो gyroscope लिखा हुआ है उसके सामने जो ऑलवेज का ऑप्शन है आपको इस पर ही क्लिक कर देना है। उसके बाद दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, तो भाइयों उसके लिए आपको फिर से सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंसिटिविटी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो भाइयों नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा gyroscope सेंसिटिविटी, और उसके जस्ट नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा टीपीपी कैमरा और यहाँ पर लिखा हुआ है gyroscope. भाइयों, यहाँ पर आपको वीडियो को ध्यान से देखना है क्योंकि जो है gyroscope की प्रॉब्लम है वो यहीं से शुरू होती है। तो यहाँ पर हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन में जो है टीपीपी कैमरा है gyroscope सेंसिटिविटी में ये बिल्कुल जीरो हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पर इसको जीरो कर देता हूँ। तो भाइयों, जीरो करने के बाद यदि आप यहाँ पर अपना मोबाइल फ़ोन चाहे जितना हिला लो, यहाँ पर स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिलने वाली है। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना मोबाइल फ़ोन हिला रहा हूँ लेकिन स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिल रही है। अब मैं फिर से सेंसिटिविटी के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो gyroscope सेंसिटिविटी है और टीपीपी कैमरा है, मैं इसको फुल कर देता हूँ। तो भाइयों फुल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं अपना मोबाइल फ़ोन बिल्कुल हल्का हिला रहा हूँ, लेकिन स्क्रीन कितना ज़्यादा फास्ट मूव कर रही है। तो भाइयों सबसे पहले आपको इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पर यदि आपने जायरोस्कोप सेंसिटिविटी में ये टीपीपी कैमरा इसको यदि आपने कम किया हुआ है तो भाइयों आपको gyroscope problem देखने को मिलेगी। आपको इसको रखना कितना है, आप इसको 150-60 रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर भाइयों एक चीज़ को आपको और देखना पड़ेगा, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है रेड डॉट, तो सिंपली आपको इसको जीरो कर देना है। जीरो करने के बाद यहाँ पर जब आप ओपन करके देखोगे स्कोप को और यहाँ पर अपनी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को हिलाओगे तो स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिलेगी यदि आपने वहाँ पर रेड डॉट में जीरो किया हुआ है। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना मोबाइल फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हिला रहा हूँ लेकिन स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिल रही है। तो सिंपली आपको यहाँ पर करना क्या है, जितनी भी सेंसिटिविटी दी गई है gyroscope में आपको इनमें से किसी को भी जीरो नहीं करना है। यदि आप जीरो कर दोगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने रेड डॉट में जीरो किया हुआ है, तो जब आप रेड डॉट को ओपन करके अपने मोबाइल फ़ोन को हिलाओगे तो स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिलेगी। इसी तरीके से यदि आप थ्री एक्स में कर दोगे जीरो, तो जब आप थ्री एक्स ओपन करोगे और अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को हिलाओगे तो मतलब कि स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिलेगी। इसी तरीके से यदि आप यहाँ पर थ्री एक्स में इसको जीरो कर दोगे, उसके बाद आप अपना मोबाइल फ़ोन हिलाओगे तो थ्री एक्स ओपन करके, तो भाइयों थ्री एक्स में भी यहाँ पर स्क्रीन नहीं हिलेगी। तो भाइयों यहाँ पर जितनी भी सेंसिटिविटी दी गई है आपको इनमें से किसी में भी जीरो नहीं करना है। अब मैं आपको बताता हूँ, यदि आप इन चीज़ों को ट्राई करना, यदि फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो भाइयों आपको क्या करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको सर्च बार में क्या टाइप करना है, तो भाइयों यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है जायरो 360 वीडियो। जैसे ही आप टाइप करके सर्च करोगे यहाँ पर आपके सामने बहुत सी वीडियो आ जाएंगी। तो भाइयों यहाँ पर आपको किसी एक वीडियो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने इस वाली वीडियो पर क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन को हिलाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना मोबाइल फ़ोन हिला रहा हूँ और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि किस तरीके से वीडियो भी हिल रही है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो भाइयों यदि यहाँ पर स्क्रीन बिल्कुल भी नहीं हिल रही है आपके मोबाइल फ़ोन में तो आपको क्या करना है, तो यहाँ से आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद भाइयों यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर सेटिंग को ओपन कर चुका हूँ, उसके बाद यहाँ पर आपको अबाउट फ़ोन में चले जाना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल स्पेस, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से तो भाइयों नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कर्नल वर्जन, आपको इसमें चार पांच बार टैप करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर टैप कर रहा हूँ, उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको देखना है कि gyroscope कहाँ है। मतलब कि ये है भाइयों यहाँ पर इक्कीस नंबर पर है, हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन में तेरह नंबर पर मिले या बारह पर या पंद्रह पर। आपको यहाँ पर जहाँ पर भी gyroscope मिलता है आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो भाइयों अब आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, सिंपली यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ज़मीन पर रख देना या फिर किसी स्थिर जगह पर रख देना जहाँ पर आपका मोबाइल फ़ोन बिल्कुल भी ना हिले। उसके बाद भाइयों जब यहाँ पर यह सब जीरो हो जाता है, जीरो तो नहीं होगा, मतलब कि लगभग जीरो हो जाए, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पास, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद फिर से आपको पास के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपको थोड़ा बैक चले आना है। बैक जैसे ही आप आओगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि gyroscope के पास में यहाँ पर साइड में पास का ऑप्शन आ गया है। यदि मतलब कि gyroscope वर्क नहीं करेगा तो यहाँ पर फेल का ऑप्शन आ जाएगा। तो सिंपली आप इस चीज़ को भी ट्राई करना, आपकी gyroscope की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। यदि आपकी अभी भी gyroscope की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो भाइयों आपको INSTAGRAM पर डीएम करना है। मेरा INSTAGRAM यूजर नेम है rahul tech tips zero one, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। तो मैं आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। और हाँ भाइयों, यदि आपकी प्रॉब्लम इन सब चीज़ों को ट्राई करने के बाद सॉल्व हो जाती है तो यार प्लीज़ बनता है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को हिट करो। तो यार तब तक के लिए बाय।